तो हमारा अगला क्वेश्चन है A and B working together can do a piece of work in eight days, B and C working together can do a piece of work in twelve days, A, B and C all working together can do a piece of work in six days, in how many days A and C working together can do. तो हमारा क्वेश्चन बोल रहा है कि ए और बी साथ में मिलकर किसी पीस ऑफ वर्क को आठ दिनों में करते हैं, बी और सी साथ में मिलकर किसी पीस ऑफ वर्क को बारह दिनों में करते हैं, जबकि ए बी और सी जो है साथ में मिलकर किसी पीस ऑफ वर्क को छः दिनों में करते हैं। हमारा क्वेश्चन पूछ रहा है कि ए और सी जो है साथ में मिलकर उसी वर्क को कितने दिनों में करेंगे। ठीक है, तो जैसा हमारा क्वेश्चन बोल रहा है उसी के अकॉर्डिंग हम क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। हमारा पहला स्टेप बोल रहा है कि ए और बी साथ में मिलकर किसी पीस ऑफ वर्क को आठ दिनों में करते हैं, तो हमने वो लिख लिया। नेक्स्ट स्टेप में बोल रहा है कि बी और सी साथ में मिलकर किसी काम को बारह दिनों में करते हैं, तो हमने वो लिख लिया। अगले स्टेप में बोल रहा है कि ए बी और सी साथ में मिलकर किसी काम को छः दिनों में करते हैं, तो हमने वो भी लिख लिया। अब हम क्या करेंगे, एट ट्वेल्व और सिक्स का एलसीएम लेंगे जो कि ट्वेंटी फोर आएगा और ये ट्वेंटी फोर हमारा टोटल वर्क डन होगा। अच्छा, इसे आप ट्वेंटी फोर वर्क्स बोल लीजिए, ट्वेंटी फोर यूनिट्स बोल लीजिए, इट्स अप टू यू. मैंने इसे यूनिट्स में लिख रखा है। अच्छा, इसी 24 यूनिट्स वर्क को, दैट मीन्स टोटल वर्क को ए और बी आठ दिनों में कर रहे हैं, बी और सी बारह दिनों में कर रहे हैं, जबकि ए बी और सी छः दिनों में ही कर, कर लेते हैं। ठीक है, तो ए और बी आठ दिनों में 24 यूनिट वर्क्स कर रहे हैं, तो एक दिन में कितना यूनिट का वर्क कर रहे होंगे, 24 divided by eight, that means three unit. अच्छा, ये थ्री यूनिट ए और बी का एफिशिएंसी, दैट मीन्स कार्य क्षमता है। दैट मीन्स क्या है कि ए और बी जो है एक दिन में तीन यूनिट काम कर रहे होंगे, तभी तो वो आठ दिनों में चौबीस यूनिट काम करेंगे ना। सिमिलरली बी और सी बारह दिनों में चौबीस यूनिट काम करते हैं, तो एक दिन में कितना यूनिट काम कर रहे होंगे, twenty four divided by twelve, that means two units. That means क्या है कि बी और सी एक दिनों में दो यूनिट काम कर रहे होंगे। सिमिलरली ए बी और सी जो है छः दिनों में चौबीस यूनिट काम कर रहे हैं, तो एक दिन में कितना यूनिट काम कर रहे होंगे, चौबीस डिवाइडेड बाई छः, that means four units. That means क्या है कि ए बी और सी साथ में मिलकर एक दिन में फोर यूनिट काम कर रहे होंगे। ठीक है, तो यहाँ से हमने वो एफिशिएंसी एज इट इज़ लिख ली, दैट मीन्स ए और बी की एफिशिएंसी तीन आई, थ्री आई, थ्री यूनिट आई थी तो हमने वो लिख ली, बी और सी की एफिशिएंसी टू आई थी तो हमने वो लिख लिया, ए ए बी और सी की एफिशिएंसी फोर यूनिट आई थी तो हमने वो पुट कर दिया।
ए की एफिशिएंसी हमें नहीं पता थी तो हमने ए को एज इट इज़ रखा, प्लस बी और सी की एफिशिएंसी हमें दो पता है तो हमने वह वो दो यहाँ पे पुट कर दिया इक्वल्स टू फोर। तो ये टू इस इस साइड जाएगा तो A equals to four minus two, तो यहाँ से ए की जो एफिशिएंसी निकल के आई two units, that means A जो है एक दिन में दो यूनिट काम करता है। सिमिलरली इसी इक्वेशन में A plus B plus C equals to four में हमें ए प्लस बी की भी एफिशिएंसी पता है तो वो हमने यहाँ पे रख दी थ्री यूनिट, प्लस सी की एफिशिएंसी हमें नहीं पता थी तो हमने सी को एज इट इज़ लिख दिया इक्वल्स टू फोर, तो ये थ्री इस साइड आएगा तो C equals to four minus three, that means C की जो एफिशिएंसी यहाँ से निकल के आई वो वन यूनिट है। दैट मीन्स क्या है, सी जो है एक दिन में एक यूनिट काम करता है। अच्छा, हम ए और सी की ही एफिशिएंसी क्यों निकाल रहे हैं, क्योंकि हमारे हमारा जो क्वेश्चन है ए और सी के बारे में ही पूछ रहा है कि ए और सी उस काम को कितने दिनों में कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो इसलिए हमने ए और सी की एफिशिएंसी निकाली। अच्छा, ए जो है एक दिन में दो यूनिट काम करता है, सी जो है एक दिन में वन यूनिट काम करता है, तो ए और सी मिलकर एक दिन में कितने यूनिट काम करेंगे, two plus one that means three unit. That means क्या है कि ए और सी जो है एक दिन में थ्री यूनिट काम करते हैं। अच्छा, ए और सी एक, एक दिन में थ्री यूनिट काम करते हैं और ए और सी को टोटल ट्वेंटी फोर यूनिट्स काम करने हैं, तो ए और सी को ट्वेंटी फोर यूनिट काम करने में कितना दिन लगेगा, twenty four divided by twenty four divided by three that means eight days. और यही हमारा आंसर है। इसे आप फार्मूले से भी देख सकते हैं। हमारा जो फार्मूला होता है time into efficiency equals to total work work done. तो यहाँ से हमें टाइम जो है डेज़ में निकालने हैं, तो हमने डेज़ को एज इट इज़ लिख दिया इनटू एफिशिएंसी हमने ए और सी की एफिशिएंसी यहाँ से थ्री यूनिट निकाल रखी थी तो हमने वो यहाँ पर पुट कर दी equals to total work done हमारा ट्वेंटी फोर है तो हमने ट्वेंटी फोर यहाँ पे रख दिया। यहाँ से डेज़ जो है days equals to twenty four divided by three, मतलब यहाँ से डेज़ जो है एट डेज़ निकल के आएंगे। दैट मीन्स क्या है, ए और सी को 24 यूनिट्स काम करने के लिए 8 डेज लगेंगे, क्योंकि ए और सी की एफिशिएंसी 3 यूनिट्स थी। तो हमारा आंसर होगा answer number option number D which is eight day. इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग आपको कोई भी डाउट हो या कोई भी टर्म समझ में ना आया हो तो प्लीज़ कमेंट करना ना भूलें। मैं कोशिश करूंगा कि आपके कमेंट का रिप्लाई दे सकूं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।